नमस्कार दोस्तों, देखिए इस वीडियो में मैं इस देश की जो सबसे पुरानी पार्टी है congress पार्टी, उसके बारे में आपको कुछ दिलचस्प बातें बताना चाहूँगा। अभी congress हाल ही में चार राज्यों का चुनाव हारी है, पाँच राज्यों के चुनाव हुए थे। इसमें अगर तेलंगाना को छोड़ दिया जाए तो बाकी सभी जगह congress को हार का सामना करना पड़ा है। और congress की स्थिति अब ऐसी हो गई है कि वो जिसे कहते हैं ना कि दर दर का भिखारी, वो हो जाती है। अब जो पार्टी 10 साल तक लगातार सत्ता में रही और उससे पहले लंबे समय तक जिसने देश पर राज किया, उस पार्टी की इतनी दयनीय हालत हो जाएगी कि उसे अब चंदा मांगने के लिए एक अभियान चलाना पड़े। सारी चीजें सामने साफ-साफ सच नजर आ रही है। और साथ ही साथ ये भी चीजें नजर आ रही हैं कि congress पार्टी जिस तरीके से सारे राज्यों के चुनाव लड़ने में बुरी तरह से विफल रही है, जिस तरीके से उसके अंदर एक क्या कहना चाहिए कि एक स्पिरिट का जो अभाव नजर आता है, वो अब पूरी तरीके से congress पार्टी के चरित्र पर तारी होने लगा है, मतलब हावी होने लगा है। देखिए सोशल मीडिया पर इतना मजाक चला है congress की इस ड्राइव को लेकर, जिसमें वो, अ, कोशिश कर रहे हैं कि साहब हम पार्टी के लिए चंदा इकट्ठा करें। और चंदा इकट्ठा करने की शुरुआत किससे कराई गई? कोषाध्यक्ष ajay maken और kharge साहब से। अब congress के अध्यक्ष हैं kharge साहब, तो चंदा तो देना ही पड़ेगा। तो kharge साहब ने जो दोस्तों चंदा दिया है और उस चंदा देते समय kharge साहब ने जो बात कही है वो इस समय सोशल मीडिया पर मजाक का वजह बन रहा है। मैं आपको वो वीडियो दिखाता हूं कि kharge जी ने क्या कहा। kharge जी ने ये कह दिया उसमें कि भाई मैं तो एक महीने की सैलरी मेरी चली गई। मैं आपको सुनवाता हूं और कोशिश करूंगा कि उसका जो ऑडियो है वो आप तक बढ़िया तरीके से पहुंच सके। मैं अपने लैपटॉप पर इसको प्ले करता हूं तो आप सारी चीजों को जरा बढ़िया तरीके से देख पाएंगे। kharge जी चंदा दे रहे हैं और देखिए चंदा देते हुए kharge जी क्या कह रहे हैं, जरा सुनिए इस वीडियो को। ये ajay maken बोल रहे हैं, ajay maken जी का बयान और फिर kharge जी का।
डोनेट कर रहे हैं, एक शुरुआत कर रहे हैं। आज kharge जी खुद वॉलंटरीली एक लाख अड़तीस हजार रुपए congress को दे रहे हैं, डोनेट कर रहे हैं, एक शुरुआत कर रहे हैं। और लवली जी से अनुरोध करूंगा कि वो अपने फोन से, kharge जी के फोन से एक लाख अड़तीस हजार रुपए congress को डोनेट करने की प्रक्रिया को शुरू करें।
एक महीने की तनख्वाह गई।
<laughs> ये कह रहे हैं कि एक महीने की तनख्वाह गई। congress का अध्यक्ष ये कह रहा है कि मेरी एक महीने की तनख्वाह गई। हालाँकि kharge जी ने ये बात मजाक में ही कही होगी, लेकिन हकीकत बात दोस्तों ये है कि congress अब इस स्थिति में पहुँच चुकी है कि उसका एक एक कार्यकर्ता, एक एक नेता अब पार्टी के लिए पैसा लगाने से डरने लगा है। पहले हर जिले में, हर प्रदेश में बड़े बड़े सम्मेलन, कार्यकर्ता सम्मेलन हुआ करते थे congress पार्टी के, लेकिन 10 साल सत्ता से बाहर रहना और देश में केवल 2-3 राज्यों तक सिमट कर रह जाना, अब congress की हालत इतनी खराब हो चुकी है कि congress पार्टी जो ये ड्राइव चला रही है ना चंदे वाली, ये सही मायनों में एक सीरियस ड्राइव नजर आती है कि हाँ साहब, अब congress को चंदे की आवश्यकता है। वरना इससे पहले अमित शाह खूब कहा करते थे कि छत्तीसगढ़ तो एटीएम है congress पार्टी का। हकीकत बात है, जितने भी अभी चुनाव हुए हैं उनमें भले ही आप राजस्थान की अगर बात करें, राजस्थान में हार गई है भारतीय भारतीय जनता पार्टी ने उसे हरा दिया है congress को, और मध्य प्रदेश में तो खैर congress बहुत लंबे समय से बाहर चल रही है, तो वहां तो कुछ कहा ही नहीं जा सकता। लेकिन कमलनाथ जैसे लोग, अशोक गहलोत जैसे लोग, डी के शिवकुमार, भूपेश बघेल, ये तो congress पार्टी को फाइनेंस करते थे और इन्हीं की वजह से पार्टी चल रही थी। लेकिन अब ये अपनी जेब से पैसा थोड़े ही देंगे। kharge साहब पे देखिए ना, एक डेढ़ लाख रुपए देते हुए कितना जोर पड़ा है। अब ये मुख्यमंत्री थे अशोक गहलोत, कमलनाथ, भूपेश बघेल, जब ये लोग मुख्यमंत्री थे तो congress पार्टी के लिए खूब जमकर इन्होंने पैसा खर्च किया। आपको याद होगा कि विधानसभा चुनाव हुए थे उत्तर प्रदेश के, तो उसमें congress ने प्रभारी बना दिया था प्रियंका गांधी को। प्रियंका गांधी प्राइवेट जेट से रोजाना उत्तर प्रदेश में कैंपेन करने के लिए दिल्ली से जाया करती थी, दिल्ली से लखनऊ और फिर वहां से आगे जहां कहीं जाना होता था, ये हालत थी। और उनके साथ दिन रात साये की तरह भूपेश बघेल रहा करते थे। यही वजह थी कि भूपेश बघेल को यह भी कॉन्फिडेंस था कि मुझे जो ढाई ढाई साल का फार्मूला बना था ना, कहते हैं कि टी एस सिंह देव और इनके बीच में ढाई ढाई का फार्मूला बना था कि ढाई साल तक भूपेश बघेल रहेंगे और फिर उसके बाद वो बाबा जी रहेंगे, लेकिन नहीं हुआ। भूपेश बघेल पूरे पांच साल तक चीफ मिनिस्टर रहे और दबंगई के साथ रहे। क्यों रहे? क्योंकि उन्हें पता था कि उन्होंने गांधी परिवार पर पैसा लगाया है। गांधी परिवार की बेटी जो प्रियंका वाड्रा है वो उन्हें बहुत पसंद करती हैं, तो उन पर जब उनका आशीर्वाद आ गया तो उसके बाद फिर उनका कौन कुछ बिगाड़ सकता था। तो भूपेश बघेल ने उन्हें बड़े अच्छे तरीके से फाइनेंस किया और फिर rahul gandhi की भारत जोड़ो यात्रा हुई। rahul gandhi की भारत जोड़ो यात्रा पर लोगों का तो ये भी कहना है कि एक करोड़ रुपए रोजाना खर्च हो रहे थे, कम से कम एक करोड़ रुपया, इतना जबरदस्त खर्च हो रहा था। और उस पर खर्च कौन कर रहे थे?
डी के शिव कुमार, अशोक गहलोत। इन्होंने मेन रूप से, अब देखिए वो कन्याकुमारी से जब वो भारत जोड़ो यात्रा चली थी तो उसके साथ सैकड़ों लोग चलते थे। उन सैकड़ों लोगों प्लस rahul gandhi के सोने के लिए, जहाँ पर उन्हें सोना होता था, रात्रि में विश्राम करते थे, बड़े-बड़े वैगन बनाए गए थे, कंटेनर बनाए गए थे एसी लगाकर। आपने देखा होगा कि जो गुड्स ट्रेन होती हैं, बंदरगाह पर बड़े-बड़े कंटेनर उतरते हैं, जो उस तरह के कंटेनर ट्रक्स के ऊपर सेट किए गए थे और उसमें एयर कंडीशन लगाए गए थे और शानदार उसके अंदर टॉयलेट, बाथरूम सब कुछ उसमें सेट कर दिया गया था। और ऐसे लगभग 10, 15, 20 कंटेनर रोजाना उस यात्रा के साथ साथ चलते थे। फिर जहाँ पर पड़ाव होता था, फिर उसके बाद वो आगे निकल जाते थे। रवीश कुमार साहब ने तो, अजीत अंजुम ने तो जाकर ये भी दिखाया था कि किस तरीके से, कितने शानदार तरीके से ये भारत जोड़ो यात्रा मैनेज की जा रही है। इतने सारे लोग आते हैं, इतने लोगों का खाना बनता है, ये सब, ये खर्चा कहाँ से आ रहा था? अशोक गहलोत कर रहे थे। अशोक गहलोत खर्च कर रहे थे। इसी वजह से अशोक गहलोत ने सचिन पायलट को दो कौड़ी की भी इज्जत नहीं दी। क्यों नहीं दी? क्योंकि उन्हें पता था कि भाई मैंने rahul gandhi के लिए दिन रात लगाया है, अरबों रुपया मैंने पानी की तरह बहाया है, मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। इसलिए अशोक गहलोत ने राजस्थान के चुनाव में मनमानी की, सचिन पायलट का जो विरोध था उसको एकदम किनारे कर दिया, उनकी एक बात नहीं सुनी गई। दूसरे, अशोक गहलोत ने यह भी स्पष्ट कर दिया था कि अगर congress पार्टी चुनाव जीतेगी तो चीफ मिनिस्टर मैं ही बनूँगा, सचिन पायलट को नहीं बनने दूँगा। तो ये स्थिति थी दोस्तों। अब उस congress पार्टी को मैं बताता हूँ कि आज जो ये ड्राइव शुरू हुई है इसका अभियान क्या-क्या है। उस congress पार्टी को अब चंदा इकट्ठा करना पड़ रहा है और इसके लिए इन्होंने अभियान शुरू किया है डोनेट फॉर देश। अब डोनेट फॉर देश, देश का मतलब congress हो गया। अगर congress को पैसे की आवश्यकता है तो उसे अभियान चलाना चाहिए डोनेट फॉर congress, उसका अभियान रख दिया गया है डोनेट फॉर देश। ये उसी तरह की शरारत है कि विपक्षी दलों का जो धड़ा है उसका नाम इंडिया रख दो कि वो सारे इंडिया का रिप्रेजेंटेटिव करते हैं, रिप्रेजेंटेशन करते हैं। लेकिन ये अच्छी बात नहीं होती, बड़े शर्म की बात है। और congress पार्टी के लिए ये भी दुख की बात है कि उनकी पार्टी का जो अध्यक्ष है वो चाहे मजाक में ही सही, वो ये कह रहा है कि one point three eight eight लाख रुपए, यानी कि एक लाख अड़तीस हजार रुपए, जो कुछ भी रकम नहीं है kharge जी के लिए। आठ नौ बार एमएलए रहे हैं, दो तीन बार सांसद रह चुके हैं, इतनी बड़ी पार्टी के अध्यक्ष हैं, और वो मजाक में ही कहते हैं कि एक महीने की सैलरी चली गई। ये congress की जो फटीचर हालत है उसको बयान करता है। अब आप समझ सकते हैं कि इस फटीचर हालत में congress पार्टी कैसे नरेंद्र मोदी का सामना करेगी 2024 के लोकसभा चुनाव में। ये बहुत ही चिंता का सबब है और आने वाले समय में congress के लिए ये सबसे बड़ा चैलेंज होने जा रहा है। देखिए, चुनाव तो सब लोग लड़ लेते हैं, प्रत्याशी भी सब लोग मिल जाएँगे, लेकिन पैसा कौन लगाएगा? congress वो पार्टी रही है अभी तक, कुछ साल पहले तक भी, 2015-16 तक भी, जब इनकी सरकार गई थी, मनमोहन सिंह वाली यूपीए टू की सरकार गई थी, उसके बाद भी मैं कई ऐसे प्रत्याशियों को जानता हूँ जिन्होंने लोकसभा के चुनाव लड़े। एक पश्चिम उत्तर प्रदेश के जाट नेता हैं जो हमेशा चुनाव लड़ते हैं और उन्हें बताया जाता है कि उन्हें 20 लाख रुपए चुनाव लड़ने के लिए पार्टी फंड से दिए गए थे और उन्होंने 4-5 लाख रुपए खर्च किए, क्योंकि उन्हें पता था कि यार मैं तो जीतने वाला हूं नहीं, बाकी 15-20 लाख रुपए अपनी अंटी में अंदर कर दिए। congress को इस तरीके से लूटा है इसके कार्यकर्ताओं ने और इसके नेताओं ने। यही वजह है कि congress आज एकदम दर दर की भिखारी हो गई है। और ये तीन राज्य जो अभी हार में, हाल ही में congress ने हारे हैं, मध्य प्रदेश तो खैर उसके पास था ही नहीं, लेकिन छत्तीसगढ़, राजस्थान इसका चला जाना ये congress के लिए बहुत ही घातक साबित हुआ है। छत्तीसगढ़ में बहुत सारी खाने थी, खनन का मा-, मामला था, बहुत सारा भ्रष्टाचार वहां पर भूपेश बघेल कर रहे थे और उनकी पार्टी का जो चंदा था वो लबालब था। लेकिन अब देखिए कि चुनाव उधर हारे और congress को ये चिंता सताने लगी कि आगे क्या होगा। अभी तो कुछ पैसा इन्होंने दिया हुआ था, उससे पार्टी चलती रहेगी, लेकिन 2024 का चुनाव कैसे लड़ा जाएगा, ये बहुत बड़ा चैलेंज है। और ajay maken जैसे लोग, ajay maken वो शख्स हैं जिनको ये कहा गया कि साहब आप जाइए और राजस्थान का मामला सेटल करके आइए, और अशोक गहलोत ने एक विधायक उनके सामने पेश नहीं होने दिया और बड़ा अपना इतना सा मुंह लेकर ये kharge जी और ajay maken वापस चले गए। तो congress पार्टी अब दर दर की भिखारी हो गई है, एक कैंपेन चला रही है, उस कैंपेन को कोई भाव मिलेगा या नहीं, पैसा मिलेगा या नहीं। देखिए, पहले तो एक सिद्धांत हुआ करता था, जब कैश में सब लोग चंदा लेते थे, donation दी जाती थी, उसमें होता था कि अगर आपको किसी ने 100 रुपये चंदे के दिए तो उस 500 रुपये जो ब्लैक मनी होती थी उसमें उसको मिला देते थे और कह देते कि सारा का सारा हमें चंदे में मिला है। क्यों? उसमें कुछ हिसाब देना नहीं है। डब्बे लेकर और मटके लेकर उस, उन सब में जो है चंदा मांगा जाता था, झोली फैलाकर। आपने कुछ फिल्में देखी होंगी, फिल्मों में इस तरह के सीन भी दिखाए गए हैं। उस तरह का सिस्टम था, लेकिन अब सब कुछ ऑनलाइन होता है, हर चीज़ का आपको हिसाब देना होगा। तो congress के लिए बहुत बद से बदतर स्थिति होने जा रही है। शायद हो सकता है कि आने वाले समय में rahul gandhi, सोनिया gandhi, इन सबको उड़ने के लिए हेलीकॉप्टर भी मिलने नसीब ना हो। अब तो शुक्र मनाइए कि तेलंगाना में इनकी सरकार बन गई और वहाँ पर कर्नाटक में इनकी सरकार चल रही है। हालांकि कर्नाटक और हिमाचल प्रदेश की जो सरकार है वो बिल्कुल कंगाल सरकार है, क्योंकि इन्होंने जो ओपीएस और जब तमाम फ्रीबीज बांटने का ऐलान किया है, सारा तो सारा पैसा उसी में चला जा रहा है। तो congress की हालत बहुत खराब है। congress चुनाव लड़ने की स्थिति में नहीं है और ये जो donation मांगने वाला अभियान उन्होंने ड्राइव उन्होंने शुरू की है देश भर में, ये सिर्फ और सिर्फ congress की वास्तविक स्थिति को बयान करती है कि congress में नेतृत्व का दिवालियापन तो है ही, साथ ही साथ जो अंटी होती है, जेब होती है, उसका दिवालियापन भी पैदा हो गया है। आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, नोटिफिकेशन का Bell Icon जरूर प्रेस कीजिएगा। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए Bell Icon को प्रेस करें।